नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, वीडियो का विषय आपको समझ में आ ही गया होगा कि बैंगन के प्लांट में ये मेरा बैंगन का जो पौधा है, ये पिछली सीज़न सर्दियों से पहले मैंने लगाया था और एक बार की हार्वेस्टिंग मैं इससे ले चुका हूँ और दोबारा देखिए कितने ढेर सारे फल इसमें आ रहे हैं। तो इसी के बारे में बात करेंगे कि कैसे मैंने इसकी केयर की है, क्या कंपोस्टिंग करी है इसमें मैंने, कैसे करनी चाहिए कि हमें बैंगन के पौधे पे लगातार ढेर सारी फ्रूटिंग मिलती रहे। तो आइए दोस्तों दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आखिरी तक बनिएगा। आखिरी में मैं बताऊंगा मैं आपको कंपोस्ट के बारे में, जो कंपोस्ट आपके पौधे में 100% फ्रूट लेके आएगा। फ्रूटिंग के लिए जो बहुत ज़्यादा आवश्यक कंपोस्ट है उसके बारे में हम वीडियो के आखिरी में बात करेंगे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। तो दोस्तों बैंगन के पौधे के लिए जो सबसे बड़ी समस्या होती है, इसके फ्लावर्स आते हैं और फ्लावर्स झड़ जाते हैं, ड्रॉप हो जाते हैं, फ्रूट बदल फ्रूट में नहीं बदलते। तो उसके पीछे जो रीज़न होता है दोस्तों वो दो तीन रीज़न है। पहला लेस वाटरिंग का, जैसे कि पौधे की नीड के हिसाब से अगर उसे वाटरिंग ना मिले, वाटर ना मिले तो फूल तो आएंगे और वो फ्रूट में तब्दील नहीं होंगे, झड़ जाते हैं। तो उसके लिए ज़रूरी है कि जब भी आप अपने ग्रो बैग में बैगन में पानी दें तो उसे कोशिश करें। देखिए जैसे हमारा डेली रूटीन का होता है कि हम एक लीटर पानी लेके आते हैं और बैगन में इस जैसे ये ग्रो बैग है हमारा, इसमें हमने एक लीटर पानी डाल दिया। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, ये ज़्यादा से ज़्यादा चार इंच की जो सतह है ऊपर की वही गीली होती है और फिर अगले दिन तक ये वाष्पीकरण में पानी उड़ जाता है, कुछ पानी पौधे की जड़ों को मिलता है, तो जो नीचे की रूट्स होती हैं उन तक पानी नहीं पहुंच पाता है। तो वाटरिंग करते समय हमें दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये खास ध्यान रखना है कि इसमें वाटरिंग हमें इतना देना है, जिसे हम कहते हैं हमेशा कि वाटरिंग तब तक करें जब तक ड्रेनेज होल से पानी निकलने लग जाए। इसका मकसद सिर्फ इतना होता है कि इस ग्रो बैग की जितनी भी मिट्टी हमने भर के रखी हुई है सारी मिट्टी गीली होनी चाहिए एक बार जब आप वाटरिंग करते हो। फिर उसको आप एक दो दिन के लिए छोड़ो, अगर आ, मौसम के हिसाब से अगर पानी की आवश्यकता हो तो अगले दिन फिर दो, अदरवाइज उसको एक दिन के लिए छोड़ दीजिए। तो ऐसा करने से क्या होता है कि पौधे की जितनी भी रूट्स होती हैं हमारे ग्रो बैग में फैली होती हैं, रूट्स जो होती हैं वो पानी की तलाश में नीचे की तरफ भागती हैं, तो नीचे की रूट्स को पानी मिलना जरूरी होता है। तो इस तरह से हमें वाटरिंग करनी चाहिए। ऐसा ना हो कि फिर हम आज वाटरिंग किए फिर कल फिर दे दें पानी की जरूरत पौधे को नहीं, तो उसको पौधे की नीड के हिसाब से उसे वाटरिंग करें। पहला कारण तो दोस्तों ये हो गया। दूसरा दोस्तों, जैसा वेदर है आपके यहाँ, बैगन के पौधे को 33 डिग्री मैक्सिमम और 15 से 14 डिग्री तक की टेम्परेचर में बहुत अच्छा ग्रो करता है, लेकिन उससे अधिक भी सर्वाइव कर जाता है, पर जो अच्छी ग्रोइंग सीजन होती है वो 15 से 33 डिग्री के बीच की होती है।
लेकिन फिर भी उसके लिए हम अरेंजमेंट कर सकते हैं कुछ सेड नेट वगैरह लगा के, तो पौधा हमारा अच्छा चल जाता है। तो वेदर पे हमें थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। और अभी जो गर्मियों का मौसम आया है तो काफ़ी धूप हो रही है, बहुत ज़्यादा मौसम में गर्मी हो गई है और उसके बाद हवा बहुत तेज़ चल रही है। तो हवा तेज़ चलने की वजह से क्या होता है कि पौधे की जो कलियां आ रही होती हैं, फूल खिल रहे होते हैं, वो गर्म हवा से सूख के गिर जाते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए एक बैंगन का पौधा, ये देखिए, ये इस मौसम की मार को नहीं झेल पाया। तो इस प्रकार से आपको बचा के रखना है। जैसे देखिए मैंने इसे एक दीवार के किनारे से रख दिया है ताकि हवा जो आएगी डायरेक्ट इस पौधे पे ना लगे, कहीं ना कहीं से टकरा के आए तो वो मार इस पौधा हमारा सह लेगा उसको। तो इस प्रकार आप इसकी प्लेसमेंट करिए ताकि डायरेक्ट हवा जो इतनी तेज़ चल रही है, चूंकि हम टेरेस पे कर रहे हैं तो और तेज़ गर्म हवा चलती है, तो उससे इनको थोड़ा बचाना है। और धूप से बचाने के लिए हम सेट नेट का इस्तेमाल करते ही हैं। तो ये दो तीन कारण हैं जो पौधे फ्लावर ड्रॉप कर देते हैं। फिर दोस्तों <clears throat> मैंने जैसे देखिए ये पौधा मेरा पुराना हो गया है तो मैंने नीचे से इन्हें प्रून कर दिया है, ऊपर की सिर्फ ब्रांचेज छोड़ी हुई हैं। तो आप इस प्रकार इन्हें कर सकते हैं और इनकी हफ्ते में या 10-15 दिन में एक बार गुड़ाई अवश्य करें। गुड़ाई करने से क्या होता है कि इनके जो रूट्स होते हैं वहाँ एयर पहुँचती है आसानी से, और जब ऑक्सीजन मिलेगी इनको तो इनकी रूट्स काफ़ी हेल्दी डेवलप करेंगी। तो ये कुछ कारण हैं जिनकी वजह से इन्हें प्रॉब्लम होती है। दोस्तों हमेशा एक बात ध्यान रखिए कि जो भी ट्रीटमेंट आप करिए, जो भी केयर करिए अपने पौधे की, तो पौधे की डिमांड के हिसाब से करिए कि पौधे को किस चीज़ की डिमांड है। अगर इनको नाइट्रोजन की डिमांड है और आप फास्फोरस देते जाओगे तो अधिकता की वजह से भी पौधे खराब होने लगते हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कि पौधे को किस चीज़ की डिमांड है उस हिसाब से इनकी केयर करनी चाहिए। कहा गया है कि किसी भी चीज़ की अधिकता खराब होती है, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए दोस्तों मैं आपको फर्टिलाइज़र बताता हूँ। देखिए फ्रूटिंग के लिए इनको फास्फोरस चाहिए, तो फास्फोरस आप दे सकते हैं इसको केमिकली तो हम नहीं चाहते कि ट्रीट करें। तो फास्फोरस के लिए जो हमें ऑर्गेनिक तरीके से हमें फास्फोरस जहाँ मिलता है वो आप रॉक फास्फेट या बोन मिल में से यूज कर सकते हैं। उसके अलावा आप चाहें तो बहुत ही अच्छा है कि जो किचन वेस्ट से निकली हुई छिलकियाँ, छिलके हैं सब्जियों के, केले के छिलका है, तो इन सब चीज़ों से भी आप फास्फोरस रिच कंपोस्ट बना सकते हैं। तो जो मैं कंपोस्टिंग करता हूँ, अब आते हैं हम उस कंपोस्टिंग पे कि क्या कंपोस्टिंग मैं कर रहा हूँ और कैसे। ये देखिए दोस्तों, ये कंपोस्ट है जिसकी कि जिसे कि मैं यूज करता हूँ। अब मैं आपको बताऊँ कि इसमें क्या-क्या मात्रा में मैंने क्या-क्या चीज़ें ली हुई हैं। दस परसेंट मैंने राख ली हुई है, वुड ऐश। आप बहुत ही आसानी से इसे अपने घर पे बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है और साथ में इसमें फास्फोरस भी हमें थोड़ी मात्रा में मिल जाती है। इसके अलावा मैंने लिए रॉक फास्फेट। आप अगर रॉक फास्फेट नहीं मिल रहा है आपको, ये पत्थरों का चूना समझ लीजिए, अगर वो आपको नहीं मिल रही तो आप इसकी जगह बोन मील यूज़ कर सकते हैं। मैं चूंकि बोन मील अलग से यूज़ करता हूँ, इसलिए मैंने जो कंपाउंड फास्ट कंपोस्ट बनाने की सोची है, इसमें मैं रॉक फास्फेट यूज़ कर रहा हूँ। इसके अलावा दस परसेंट मैं Sarso Khali यूज कर रहा हूँ। इसमें Sarso Khali की मैं लिक्विड कंपोस्ट अलग से भी देता हूँ और इसमें भी मिला के मैं ड्राई कंपोस्ट में भी दूंगा। और जो ये आप बाकी का मात्रा आपको दिख रहा है सत्तर परसेंट, ये मेरी किचन वेस्ट कंपोस्ट है। काफ़ी दिनों से मैंने रख रखी थी तो ये काफ़ी ड्राई हो चुकी है, देखिए। तो इस प्रकार आप इसे सबको मैंने मिला लूँगा और मिला लेने के बाद अगर आपको जो Sarso Khali है, अगर इसका पाउडर मिलता है तो ये ज़्यादा बेस्ट है, नहीं तो आप ग्रैनुअल्स में भी जो टुकड़े में है इन्हें भी यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार देखिए हमने इन सबको मिला लेना है अच्छे से। और दोस्तों बहुत ज़्यादा कंपोस्टिंग नहीं करनी है हमने, ये मैंने करीब दो से तीन पौधों के लिए मैंने ये कंपोस्ट तैयार कर रहा हूँ। आपको और ज़्यादा की ज़रूरत है तो आप इसी रेशियो में और ज़्यादा भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इन सबको मिला लेने के बाद अच्छे से मिला लेंगे ताकि सारे चीज़ें आपस में मिल जाएं। ये आपका एक तरीके से जो किचन वेस्ट कंपोस्ट है उसमें आपको लगभग सारे न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, क्योंकि कई सारी चीज़ों का कंपो वो कंपाउंड कंपोस्ट बनता है हमारा, तो सब कुछ उसमें मिल जाता है, प्रचुर मात्रा में मिलता है। उसके अलावा मैं आपको सलाह दूंगा कि हर पंद्रह दिन पे एक बार इसमें कम से कम दो से तीन मुट्ठी गोबर की खाद जरूर यूज करें। गोबर की खाद पौधों की विकास के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होती है और बहुत ही उपयोगी भी होती है। तो इस प्रकार देखिए इसकी हमने पहले गुड़ाई कर रखी है, इसकी अच्छे से गुड़ाई कर ली है हमने। और देखिए जब पौधा अगर नया है तो थोड़ी उसकी हल्की गुड़ाई करिए, लेकिन अगर पौधा पुराना है तो थोड़ी डीप गुड़ाई करिए, क्योंकि सारी रूट्स जो होती हैं नीचे की तरफ भाग रही होती हैं, तो रूट्स तक पानी पहुंचना चाहिए कंपोस्ट देने के बाद। तो इस प्रकार देखिए हम करीब दो मुट्ठी एक गमले में इस प्रकार से दे देंगे। ये देखिए आपको किचन वेस्ट में ये अंडे के छिलके हमारे जो थोड़ी देर से डिजॉल्व होते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। तो दो मुट्ठी करीब हमने इसमें दे दिया है। और दो मुट्ठी वाटरिंग करने के बाद, कंपोस्टिंग करने के बाद हम इसमें कर देंगे वाटरिंग। और वाटरिंग का मैंने आपको बताया कि वाटरिंग आपको तब तक करनी है जब तक कि ड्रेनेज होल से पानी ड्रेन आउट ना होने लग जाए।
तो पौधे की सभी रूट्स तक पानी पहुंचना चाहिए, तभी हमारी कंपोस्टिंग का असर होगा। पौधे की रूट्स कंपोस्ट को आप ले पाएंगे अच्छे से और पौधा आपका ग्रोथ करेगा। देखिए पानी अभी एक दो सेकंड में ही नीचे चला जाएगा जो ऊपर दिख रहा है। तो मिट्टी अच्छी होनी चाहिए कि पानी जो है हमारा पूरी मिट्टी में आराम से पहुंच जाए। ये देखिए दोस्तों, सारा पानी हमारा नीचे बैठ गया है। तो इस प्रकार अगर आप अपने बैंगन के पौधे की केयर करेंगे, ये कंपोस्ट जो मैंने आपको बताई है, अगर इन्हें यूज करते हैं, हंड्रेड परसेंट मैं इसकी गारंटी लेता हूं कि आपका पौधा बैंगन से लदा रहेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर कोई आपका सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।